तो दोस्तों, अक्सर ये हमारी एक आदत बन चुकी है कि जब भी हम रोड पे या कहाँ पर भी कोई पर्सन देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा उसने वेट गेन कर लिया है तो हम उसे मोटा कहकर पुकारते हैं, या कोई पर्सन है कि जो पर्सन है जिसका वेट गेन नहीं हो रहा है या बहुत ज़्यादा स्लिम है तो हम उसे कांडी या लकड़ी कहकर भी बुलाते हैं। और ये हमने इतने सालों से अपने दोस्तों से सीखा हुआ है कि ये हैबिट हमसे छूट ही नहीं रही है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली बात करेंगे कि बॉडी शेमिंग क्या होता है, क्या आप बॉडी शेमिंग में इंडल्ज कर रहे हो दूसरों की, और इससे कैसे दूसरे लोग इफेक्ट होते हैं और आपको भी क्या इफेक्ट इसका हो सकता है। तो दोस्तों, मेरा नाम है Gurpreet Singh, मैं एक Life Coach. चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बॉडी शेमिंग जो टर्म है वो रिसेंटली में पिक्चर में आई है, पर सालों से ही लोग एक दूसरे की मजाक उड़ाते रहे हैं। जहाँ पर भी उन्हें लगता है कि कोई बहुत ज़्यादा वेट गेन कर लिया है या बहुत ज़्यादा मोटा हो गया है या बहुत ज़्यादा पतला है, तो वो कुछ ना कुछ एक पर्सन को कहते रहते हैं और जिससे वो पर्सन को भी उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। हमेशा ही लोग हमारी तरह नहीं होंगे, हमेशा ही कोई टू डार्क होगा, कोई टू फेयर होगा, कोई टू स्लिम होगा, कोई टू टॉल होगा, कोई टू शॉर्ट होगा, कोई टू हैवी होगा, कोई टू लाइट होगा। तो हर पर्सन हमारी तरह नहीं है और कोई ऐसा कोई फिक्स स्टैंडर्ड नहीं है ब्यूटी का या अपीयरेंस का जिसके हिसाब से सभी पर्सन्स को चलना चाहिए। इसलिए ये आता है कैटेगरी में जिसे कहते हैं बॉडी शेमिंग। आए जाए कुछ लोग दूसरों की बॉडीज़ के ऊपर कमेंट करते रहते हैं, वो सेलिब्रिटीज़ को भी नहीं छोड़ते, ऑनलाइन में भी बहुत सारे लोगों की बुलिंग करते हैं, बहुत सारे लोगों को बहुत सारा बुरा कहते हैं उनके वेट के ऊपर। कुछ कुछ लोग तो प्रेग्नेंट वुमेन जो अभी अभी डिलीवर चाइल्ड करके आई है उन्हें भी, उनके ऊपर भी कमेंट पास करते हैं कि कैसे वो दिख रहे हैं वेट गेन के साथ में, और ये बिल्कुल भी ह्यूमन नहीं है। कुछ लोग डायरेक्टली कुछ लोगों से सवाल पूछ लेते हैं कि तू इतना पतला क्यों है, या तेरा वेट क्यों नहीं बढ़ रहा है, कि क्या तू कुछ खाता ही नहीं है। या कुछ लोग डायरेक्टली किसे कह देते हैं कि तू क्या बहुत ज़्यादा खाता है या कितना खाता है तू दिन में, इतना मत खा तू फट जाएगा। बहुत सारे ऐसे ऐसे टर्म्स यूज़ करते हैं दूसरे लोगों को बोलने में, और आसपास के लोग भी उसे मजाक में उड़ा देते हैं, हंसी में उड़ा देते हैं, ये बिना जानते हुए कि क्या असर हो रहा है इसका उस पर्सन के ऊपर, और आप भी इसके असर से बच नहीं रहे। जब भी आप किसी के लिए इस तरह के वर्ड्स बार बार यूज़ करते हो तो उसे अपनी सेल्फ कॉन्फिडेंस, एस्टीम बहुत नीचे गिरती हुई दिखाई देती है। उस पर्सन का कॉन्फिडेंस गिरता है, उस पर्सन को लगता है कि वो आइसोलेट कर ले अपने आप को इस तरह के लोगों से। वो पर्सन बहुत ज़्यादा सेल्फ कॉन्शियस हो जाता है। बहुत सारे केसेस में वो पर्सन अपने आप को सेल्फ हेट करने लग जाता है और अपने से रिलेटेड बहुत ज़्यादा नेगेटिव विचार उसके मन में आ सकते हैं। फिट रहना, हेल्दी रहना, एक्सरसाइज करना, ये अच्छी बातें हैं, पर किसी को अपने पैरामीटर्स के ऊपर तोलना या उसे डिफाइन कर देना कि वो आपके पैरामीटर्स में खरा नहीं उतरना, ये सही बात नहीं है। हर पर्सन को हक है कि वो अपनी बॉडी को कैसे कैरी करे, क्या वो उसके अंदर कॉन्फिडेंट है या नहीं है, या उस पर्सन को वो अपने आप को एक्सेप्ट कर रहा है कि नहीं। आप उसे मत बताइए कि उसे कैसा होना चाहिए। हाँ, अगर आप उसे असली में हेल्प करना चाहते हैं उसकी जर्नी के अंदर तो मोटिवेट कर सकते हो आप उसे अच्छी डाइट अपनाने के लिए, एक्सरसाइज करने के लिए, पर बार बार उसके वेट के ऊपर, स्किन कलर के ऊपर, उसके वॉइस के ऊपर, टोन के ऊपर, उसके वेट कम होने के ऊपर बार बार कमेंट करने से आप उसके साथ कुछ अच्छा नहीं कर रहे हो। बार बार किसी को बॉडी शेम करने से उस पर्सन की आप बार बार इंसल्ट कर रहे हो, उस पर्सन को एंजाइटी हो सकती है, खासकर सोशल एंजाइटी डेवलप हो सकती है कि लोगों से मिलने में डर लगना। उस पर्सन को बहुत ज़्यादा ईटिंग डिसऑर्डर्स भी हो सकते हैं, जैसे कि वो बहुत ज़्यादा कम खाना चालू कर दे या ना के बराबर खाना चालू कर दे या खाना ही बंद कर दे, ठीक है, जिसे कहते हैं एनोरेक्सिया, या वो पर्सन ज़्यादा खाना लग जाए क्योंकि उसका वेट गेन नहीं हो गया, यानी कि बुलीमिया। उस पर्सन के अंदर बहुत ज़्यादा anger, डर, रिजेंटमेंट की फीलिंग्स, फ्रस्ट्रेशन की फीलिंग्स भी डेवलप हो जाती है। उसे लाइफ जीने का उस तरह से एक्साइटमेंट और पैशनेट नहीं लग रहा होता है और बहुत सारे लोगों के माइंड में तो बहुत बार इस लाइफ को एंड करने के भी थॉट्स आ जाते हैं। लोग तो कहते ही रहेंगे, उन्हें आप कभी भी खुश नहीं कर सकते। कुछ लोग आपके वेट पे कमेंट करेंगे, कुछ हाइट के ऊपर, कोई complexion के ऊपर, तू बहुत काला है, तू बहुत ज़्यादा गोरा है, या कोई पर्सन आपके हेयर के ऊपर कमेंट करेगा, कोई लोग आपके हेयर स्टाइल के ऊपर कमेंट करेंगे, आपके क्लोथिंग के चॉइसेस के ऊपर कमेंट करेंगे, और कुछ लोग ये कहेंगे कि तूने बहुत ज़्यादा मेकअप यूज़ किया या बिल्कुल भी मेकअप यूज़ नहीं किया। पर मेरा यहाँ पे ये कहना है कि जो पर्सन जैसा है उसे आप वैसे ही क्यों एक्सेप्ट नहीं कर सकते, क्यों आपको कोई ना कोई टिप्पणी उसके ऊपर करनी है, कोई ना कोई कमेंट पास करना है? क्या आपका ही इंटरनली कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा हिला हुआ तो नहीं है, या आपकी कुछ इनसिक्योरिटीज़ तो नहीं है, या आप किसी वजह से जेलस तो नहीं है? और अपनी इनसिक्योरिटीज़ को छुपाने के लिए क्या आप दूसरे पर्सन को टारगेट करने की सोच रहे हो, सॉफ्ट टारगेट बनाने की सोच रहे हो ताकि आप सुपीरियर फील करो? बहुत सारे केसेस में देखा गया है कि बहुत सारे लोगों ने जब वो बॉडी शेम हुए तो उन्होंने जिम ज्वाइन किया, पर उन्होंने कंस्ट्रक्टिव वे से उसे नहीं ज्वाइन किया, पर उन्होंने ओवर वर्क कर लिया, बहुत ज़्यादा उन्होंने ओवर वर्क कर लिया। बहुत सारे केसेस में जो लोगों की बॉडी नहीं बन रही थी और उन्हें बॉडी शेम किया गया, उन्होंने स्टेरॉइड्स लेके लोगों को प्रूव करने की कोशिश की कि हम भी बॉडी बना सकते हैं, पर अल्टीमेटली उन्हें ही उसका साइड इफेक्ट झेलना पड़ा। फिर बहुत सारे लोग जो बहुत हाई वेट में थे, उन्होंने बहुत सारी हर्बल टीज ट्राई की, बहुत सारी एक्सरसाइज रूटीन ट्राई की, बहुत सारी और चीज़ें ट्राई की जहाँ पे उन्हें लग रहा है कि वो अपना वेट लॉस कर लेंगे, पर अल्टीमेटली उन्होंने अपनी हेल्थ ख़राब कर ली। इसलिए लोगों के कहने पे, जो लोग आपसे कह रहे हैं आपके बारे में, वो पॉइंट ऑफ व्यू बता रहे हैं, बिल्कुल भी अपनी लाइफ के साथ, अपनी हेल्थ के साथ बिल्कुल भी मत खेलिएगा, क्योंकि इनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो कोई भी मायने नहीं रखता। ये तो हर एक पर्सन को कुछ ना कुछ बोलेंगे और इनका जो व्यू पॉइंट है या इनका जो इनपुट है आपकी लाइफ में, आपके बारे में, उसकी वैल्यू बिल्कुल ही ज़ीरो है। कुछ लोग तो ओल्ड लोगों को भी नहीं छोड़ते, उन्हें भी बॉडी शेम करते हैं कि वो ठीक से चल नहीं पा रहे या वॉकर से चल रहे हैं या बहुत ज़्यादा स्लो चल रहे हैं या उनकी स्पीच क्लियर नहीं है। कुछ लोग आई साइट के ऊपर किसके कमेंट करने लग जाते हैं, किसे नहीं सुनाई दे रहा है, किसे नहीं ठीक से दिखाई दे रहा है। ऐसे लोगों का क्या कहे, ये पर्सनस तो ह्यूमन बीइंग कहलाने के भी लायक नहीं है जो बॉडी शेम करते हैं और ये बुली की कैटेगरी में आते हैं। बार बार बॉडी शेम अगर किसी की होती है तो वो पर्सन के डिप्रेशन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, लो सेल्फ इमेज होती है, बार बार नेगेटिव थॉट्स आने, अपने बारे में कम सोचना, अपनी कैपेबिलिटी के बारे में कम सोचना, अपनी रियल जो पॉसिबिलिटीज़ है लाइफ में करने की वो भी नहीं कर पाना। इसलिए ये जो अगर आप कर रहे हो किसी की बॉडी शेमिंग तो अभी के अभी अपने आप को रोक दीजिए। किसी के लिए अपनी अपीयरेंस को चेंज करने के बारे में बिल्कुल भी मत सोचिए। लोग तो आपको रोज़ नया इनपुट देंगे अपने बारे में, क्या क्या आप अपने आप को रोज़ ही चेंज करने लग जाओगे। और मेरा मैसेज उनके लिए जो बॉडी शेमिंग करते हैं, लोगों को बुली करते हैं कि अभी भी आपकी नाव समुंदर के अंदर ही है, आगे क्या होगा कुछ बोल नहीं सकते। मैं भी आप ही फेसिंग साइड में हो जाओ बुलिंग के और बॉडी शेमिंग के, आपका वेट गेन हो जाए, आपका वेट लॉस हो जाए, आपके जो अपीयरेंसेस है वो आपके सेट स्टैंडर्ड्स के अंदर ना फिट हो, और फिर आपको पता चलेगा कि बॉडी शेमिंग का रिजल्ट या उसे सहना कैसा होता है। तो दोस्तों नो कहिए किसी भी तरह की बुलिंग को और बॉडी शेमिंग को। अगर आपके सामने कोई पर्सन किसी की बॉडी का, उसकी लुक्स का मजाक उड़ाता है तो बिल्कुल भी उसका साथ मत दीजिए, साथ में मत हंसिए। लव और एक्सेप्टेंस हर एक पर्सन को दीजिए, हर एक पर्सन डिजर्व करता है लव, एक्सेप्टेंस, केयर, ताकि अगर वो अपना बेस्ट वर्जन बनना चाहता है तो उसे एक्सेप्टेंस देना सबसे पहले ज़रूरी है। इसलिए अच्छे ह्यूमन बीइंग बनिए और लोगों को सपोर्ट करिए अपना बेटर वर्जन बनने के लिए। तो दोस्तों ये वीडियो था इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और देखते रहिए लाइफ कोच।